चावल तो हम सभी के घर में अक्सर बच ही जाता होगा, तो हमें समझ में नहीं आता है कि उसका क्या करें। आज मैं आप सभी के साथ एक बहुत ही यूज़फुल recipe शेयर करने वाली हूँ। ये है बचे हुए चावल से इंस्टेंट dosa किस तरीके से बनाया जाए, जो कि खाने में भी बहुत टेस्टी और क्रिस्पी होता है, वो recipe. तो चलिए देखते हैं। Hi everyone, welcome back to Cumin Curry. मैं हूं आप सभी की फूडी होस्ट अमिता और आज हम बनाने वाले हैं इंस्टेंट डोसे की recipe, वो भी बचे हुए चावल से, जिसके लिए हमें एक कप के जितना ये रात के बचे हुए चावल हैं मैंने ले लिया है। अगर एक कप के जितना चावल है तो आपको उससे आधे से थोड़ा ज़्यादा यानी कि दो तिहाई कप के जितना मैंने सूजी लेके रखी है। और जितनी सूजी है आपको उतनी ही इसमें दही भी यूज़ करनी है, तो दो तिहाई कप के जितना ये दही ले ली मैंने। सारी चीज़ें डाल के आपको मिक्सी में अच्छे से पीस लेना है। पीसना बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है इसमें, आपको बहुत ही अच्छे से पीसना है। जैसे कि एक बार मैंने ये पीस लिया है, थोड़ा सा गाढ़ा ये हो चुका है, लेकिन अभी इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम इसे और पीसेंगे। तो आधा कप के जितना मैंने पानी और डाल के इसे खूब अच्छे से पाँच मिनट तक बीच में रोक रोक के चलाया है। तो एकदम बैटर वाली स्मूथ कंसिस्टेंसी हो गई है, जैसे हमें dosa batter चाहिए होता है, बिल्कुल उस तरीके से मैं आपको दिखा दे रही हूँ। ये देखिए हमारा ये बैटर बहुत अच्छा लग रहा है। इसे हम 10 से 15 मिनट का रेस्ट भी देंगे ताकि जो सूजी है थोड़ा सा फूल जाए। ये देखिए ऐसे पीछे एक लाइन खींचे तो वो वापस से इकट्ठा नहीं होना चाहिए, लाइन रुकी रहनी चाहिए। इसे हम खाली कर लेंगे और ढक के मैंने 15 मिनट के लिए छोड़ दिया। जब तक वो रेस्ट कर रहा है, यहाँ पे हम gun powder बना लेते हैं। gun powder कुछ नहीं, एक south Indian मसाला होता है जो कि डोसे के साथ बहुत अच्छा जाता है। यहाँ पे मैंने 8 से 10 ऐसे सूखी लाल मिर्च ली है, एकदम धीमी आंच पे हल्का सा ड्राई रोस्ट करना है। अगर आप ये पाउडर बना के रखते हैं तो आपको फिर मसाला बनाने की भी ज़रूरत नहीं, इसी के साथ dosa बहुत अच्छा लगता है। दो चम्मच के जितना चना दाल डाल दिया मैंने और इसी के साथ हम इसमें एक चम्मच के जितना उड़द दाल भी डाल देंगे। हल्का सा मैं पहले भून ले रही हूँ। हर चीज़ के भुनने का टाइम अलग-अलग होता है, तो इसीलिए एक एक करके ऐड करना, एक साथ नहीं ऐड करना है। जब चने पे थोड़ा सा ब्राउन कलर आ जाए तो इसमें हम उड़द दाल ऐड कर देंगे। तो ये एक चम्मच के जितना यानी कि वन टेबल स्पून के जितना उड़द दाल डाल दी मैंने, बिना छिलके वाली यूज़ की है मैंने। इसे भी हल्का सा ड्राई रोस्ट करेंगे। ये मसाला बना के आप महीनों तक रख सकते हैं, जब भी खाने का मन हो आप इडली के साथ, डोसे के साथ, उत्तपम के साथ बहुत अच्छा जाता है। यहाँ पे 10-15 दाने काली मिर्च के हैं और एक चम्मच के जितना चावल है, कच्चा चावल है, इसे भी डाल के हल्का सा भून लेंगे।
जिस चीज़ को पकने में ज़्यादा टाइम लगता है उसको हमने पहले डाला है। अब यहाँ पे मैंने एक टीस्पून के जितना सफ़ेद वाला तिल डाल दिया है। तिल बहुत जल्दी पकता है तो इसलिए बाद में डाला है। और सबसे लास्ट में हम डालेंगे डेसिकेटेड कोकोनट, यानी कि नारियल का भूरा, ये भी एक चम्मच के जितना। गैस की फ्लेम मैंने बंद कर दी है बूरा डालने के पहले, क्योंकि तवा गर्म था, उसमें वो अच्छे से हो जाएगा उतने टेम्परेचर पे। इसे थोड़ा सा ठंडा करके मिक्सी में डाल लेंगे। नमक आधा छोटा चम्मच के जितना और एक चौथाई टीस्पून के जितना मैंने हींग डाल के सारी चीज़ों को बहुत ही बारीक पीस लिया है। और ये हमारा घर का बना gun powder बिल्कुल रेडी है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। आप किसी भी south Indian डिश के साथ ये एंजॉय कर सकते हैं और ये महीनों तक ख़राब नहीं होता क्योंकि इसे हमने ड्राई रोस्ट किया है। इसकी खुशबू ही बहुत अच्छी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और सबसे अच्छी बात अगर आपके पास वो है तो जैसा कि मैंने पहले भी बोला, आपको फिर मसाला बनाने की भी ज़रूरत नहीं, उसी के साथ dosa बहुत अच्छा लगता है। ये रेस्ट करते हुए हमारा बैटर हो गया है पंद्रह मिनट। थोड़ा सा ये गाढ़ा भी हो चुका है तो मैं वापस से थोड़ा सा और पानी डालूँगी। पहले करछी में मैंने एक चम्मच के जितना पानी ले लिया, मैं रीज़न बता रही हूँ क्यों। इसमें आधा छोटा चम्मच के जितना ये मैं बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ। आप बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर इनो जो फ्रूट सैशे आता है, इनो पाउडर जो छोटा वाला सैशे होता है, आप वो भी डाल सकते हैं। वन टीस्पून के अराउंड होता है वो भी। या फिर अगर आप बेकिंग सोडा यूज़ करना चाहते हैं तो वो बेकिंग पाउडर आपने जितना यूज़ किया है उसका जस्ट हाफ़ यूज़ करना है, यानी कि एक चौथाई टीस्पून के जितना। तो तीनों में से आप कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं, सेम तरीके से वो काम करेगी। तो यहाँ पे मैंने वो वन टेबल स्पून पानी में पहले बेकिंग पाउडर अच्छे से घोल लिया, फिर डाला बैटर में ताकि लम्स ना रहें। और थोड़ा सा पानी मैं और डाल रही हूँ, करीबन तीन से चार टेबल स्पून के जितना। आप अंदाजे से भी कंसिस्टेंसी को मेंटेन कर सकते हैं। अभी मुझे बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है ये। ये देखिए, बिल्कुल ऐसी ही कंसिस्टेंसी होनी चाहिए इसकी। अब यहाँ पे मैंने एक नॉनस्टिक तवा लिया है। तवा गर्म है या नहीं, पहले पानी डाल के मैंने चेक कर लिया। ये नमक वाला पानी है, मैंने पानी में थोड़ा सा नमक घोल लिया था। इस तरीके से एक शाइन आ जाती है dosa बनाते वक्त। मैंने एक से दो ड्रॉप ये तेल के डाले, ज़्यादा नहीं डाला। और ये है प्याज, कच्ची प्याज। इस तरीके से हम इसको फैला देंगे, मतलब जो तेल है प्याज के थ्रू हम हर तरफ फैला देंगे। जो प्याज का रस होता है वो तवे पे कोट हो जाएगा, उसकी वजह से जो dosa है वो और ज़्यादा चिपकेगा नहीं। हालांकि ये नॉनस्टिक तवा है, वैसे भी नहीं चिपकेगा, लेकिन एक बहुत अच्छा ग्लेज आ जाता है आपके डोसे के पीछे वाली लेयर पे।
ना बहुत ज़्यादा हाई होनी चाहिए फ्लेम, ना बहुत ज़्यादा लो होनी चाहिए। मीडियम से लो के बीच में आप रखें जब आप बैटर डाल रहे हैं। अंदाजे से बैटर डालें जितना भी बड़ा छोटा dosa आपको बनाना है। और अंदर से बाहर के साइड में फैलाते रहना है, वापस से अंदर नहीं जाना। इस तरीके से चूड़ियाँ यानी कि रिंग्स बनाते हुए आपको फैलाना है। हमेशा होता है कि पहला वाला dosa उतना अच्छा नहीं बनता, उसके बाद वाले जितने बैचेस होते हैं बहुत अच्छे से बनते हैं, तो हम बना लेंगे। तो ये मैंने दूसरा बैच डाला। मैं आपको gun powder किस तरीके से यूज़ करना है इसमें वो भी अभी दिखा दे रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से, बिल्कुल भी घबराना नहीं है, अंदर से बाहर के साइड आपको फैला लेना है। हमने dosa फैला लिया। देखिए कितने अच्छे से बबल्स बन रहे हैं, कोई नहीं बता सकता कि ये instant dosa है जो कि हमने बचे हुए चावल के साथ बनाया है। अगर आपने फ्लेम को बहुत ज़्यादा हाई रखा तो डोसे पे पीछे से तो कलर आ जाएगा, लेकिन वो उतना ज़्यादा क्रिस्पी नहीं होगा। तो इसीलिए मैंने बोला कि जो फ्लेम है उसको थोड़ा सा मीडियम से लो के बीच में रखें। ये जो हमने gun powder बनाया था वो डाल देंगे, इससे इसका जायका और ज़्यादा बढ़ जाता है। और खूब ढेर सारे मैंने बारीक कटे हुए प्याज डाल दिए और थोड़ा सा हरा धनिया पत्ता, आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। अगर आपका मन है तो इसके लिए आलू मसाला भी बना के आप यूज़ कर सकते हैं। जब साइड में इस तरीके से हल्का सा ब्राउन कलर आ जाए, थोड़ा-थोड़ा तेल डालें, ऊपर भी डालें थोड़ा सा और इसे निकाल लें। आप किसी भी तरीके से इसे फोल्ड कर सकते हैं, कोन का भी शेप दे सकते हैं या फिर रोल भी कर सकते हैं या फिर जस्ट एक बार फोल्ड भी कर सकते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से हुआ है हमारा dosa, एकदम सुपर क्रिस्पी, कलर भी और बहुत अच्छा आया है और ग्लेज़ भी बहुत अच्छा आया है। इसी तरीके से हम बाकी के भी बना लेंगे। आप इसे किसी भी चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं, किसी भी तरीके की साउथ इंडियन चटनी, चाहे कोकोनट चटनी, टोमेटो चटनी, सांभर भी बना सकते हैं आप। तो इन सारी चीज़ों की recipe मैंने पहले से डाल के रखी है अपने यूट्यूब चैनल पे। जिन लोगों ने मिस किया है उनको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा या फिर आप ऊपर आई बटन से भी जा सकते हैं। south Indian recipes में ये सारी रेसिपीज़ आपको मिल जाएंगी, आप वहाँ से भी जाके चेक कर सकते हैं। तो है ना कितनी झटपट और आसान सी recipe, और बचे हुए चावल का बहुत ही अच्छा यूज़ है क्योंकि dosa तो हम सभी को पसंद होता है। इस तरीके से रात के बचे हुए चावल का आप सुबह बहुत ही अच्छा झटपट ब्रेकफास्ट बना सकते हैं।
सारी चीज़ों का मेजरमेंट्स आपको ध्यान रखना है, जैसा कि मैंने यूज़ किया है वीडियो में। अगर आप वैसे ही यूज़ करेंगे तो आपका भी dosa बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। recipe के दौरान अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप अपने सवाल हमेशा मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आप सभी को ज़रूर हेल्प करूँगी। ये dosa आप बनाएं और आपको जैसा भी लगे, आपका जो भी फीडबैक हो, चाहे पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलें। दोनों ही तरीके से मुझे मोटिवेशन मिलेगी। और अगर ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो, recipe अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें प्लीज़, क्योंकि इस तरीके की recipe और भी लोगों तक पहुंचनी चाहिए। तो इसी तरीके से मैंने बाकी के भी डोसे बना लिए। इसे आज मैंने सर्व किया है सिंपली सांभर के साथ और कोकोनट और टोमेटो चटनी के साथ। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं और कोई डिफरेंस पता नहीं पाएगा कि ये पहले से बने हुए बैटर का है, यानी कि फर्मेंटेड बैटर का है या फिर बचे हुए चावल का है। तो आप ये recipe ज़रूर ट्राई करें और अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ इसी तरीके की एक और recipe के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye and keep cooking.